नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम 14 जुलाई 2022 को SSC MTS के जो आपके सेकंड शिफ्ट का एग्जाम हुआ है उसमें पूछे गए जीके, जीएस और करेंट अफेयर्स के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए, अगर हम लोग जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो ये जो शिफ्ट थी वो आपकी सबसे टफेस्ट शिफ्ट में से एक थी। इसके पीछे का रीजन ये है कि जिन भी लोगों से मैंने बात की उनमें से अधिकांश लोगों ने तो ये ज़रूर बताया कि प्रश्न किस टॉपिक से आया था, लेकिन वह लोग प्रश्न को सही से नहीं बता पा रहे थे। तो इस आधार पर मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो 14 जुलाई 2nd shift का एग्ज़ाम हुआ है ये आपके जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा टफ था। अगर आप लोग भी आने वाले समय में एग्ज़ाम देते हैं और आप अपने प्रश्नों को मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर शेयर कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम करते हैं शुरुआत। पहला प्रश्न पूछा गया कि वर्ष 2022 में किस अभिनेत्री को टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये तो आसान सा प्रश्न है, दीपिका पादुकोण का नाम आपने सुना होगा और इन्हीं को इसी साल टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि टाइम पत्रिका के द्वारा हर साल 100 सबसे इन्फ्लुएंशियल लोगों की एक लिस्ट जारी की जाती है और 2020 के लिए ये जो लिस्ट आई थी इसमें अभिनेता आयुष्मान खुराना को शामिल किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया सिंपल सा कि दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अगर हम लोग दूध की बात करते हैं तो इसमें आपको लैक्टिक अम्ल देखने को मिलता है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा कि टमाटर में ऑक्सैलिक अम्ल होता है। इमली और इसके साथ साथ अंगूर की बात करें तो इसमें आपको टार्ट्रिक अम्ल देखने को मिलेगा। चींटी के डंक से पहले भी प्रश्न पूछा जा चुका है और इसमें आपको फॉर्मिक अम्ल देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, सॉरी, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यक के हितों के संरक्षण संबंधी जो प्रावधान है ये आपके किसके अंतर्गत आता है? जैसे आपने पढ़ा होगा समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, उसके अलावा धर्म संबंधी अधिकार। तो उसी प्रकार से जो हमारा सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार है उसी के अंतर्गत अल्पसंख्यक के हितों के संरक्षण के संबंधी प्रावधान है और इसके लिए आपको संविधान में अनुच्छेद 29 और 30 देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि जब सरकार के जो खर्चे हैं वो प्राप्त राजस्व से अधिक होते हैं तो फिर इस स्थिति को हम लोग क्या कहते हैं? ध्यान रखिएगा, इसे कहा जाता है राजकोषीय घाटा। क्या कहा जाता है? इसे हम लोग फिस्कल डेफिसिट या फिर राजकोषीय घाटा के नाम से जानते हैं। एक टर्म आपने और सुना होगा जिसे हम लोग राजस्व घाटा कहते हैं। तो ये मुख्य रूप से आपका वो एक टर्म है जिसके अंतर्गत सरकार के द्वारा जो अपने आय की अनुमान किया जाता है उससे कम सरकार को होती है आय। तो इस स्थिति को हम लोग राजस्व घाटा की कैटेगरी में रखते हैं।
अगला प्रश्न पूछा गया कि यमुना नदी गंगा से कहाँ पर मिलती है? आप सभी को पता होगा कि उत्तराखंड में जो यमुनोत्री है वहाँ से हमारी यमुना नदी निकलती है। भारत की ये सबसे लंबी सहायक नदी है और गंगा नदी से ये प्रयागराज यानी कि पुराने समय के इलाहाबाद में आकर के मिलती है। एक प्रश्न और पूछा गया था कि चालुक्य वंश की राजधानी क्या थी? ध्यान रखिएगा, जब हम लोग चालुक्य राजवंश की बात करते हैं तो इसकी राजधानी आपको वातापी या फिर बादामी में देखने को मिलेगी। अच्छा, इससे पहले एक प्रश्न यह भी पूछा जा चुका है कि ये जो राजधानी वातापी है ये आपके कौन से राज्य में है? तो बादामी केव का नाम आपने पढ़ा होगा, तो ये राजधानी आपको वर्तमान में कर्नाटक में देखने को मिलेगी। राजा जय सिंह के द्वारा इस राजवंश की स्थापना की गई थी और आपने एक राजा का नाम सुना होगा जिनका नाम पुलाकेशिन प्रथम है, वो इस वंश के एक प्रसिद्ध राजा थे। अगला प्रश्न पूछा गया कि आबू धाबी ग्रांड प्रिक्स 2021 का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो आबू धाबी ग्रांड प्रिक्स ये पिछले साल दिसंबर में हुआ था और इसका जो खिताब है वो जीता था मैक्स वर्स्टप्पन ने। नीदरलैंड के फार्मूला वन रेसर हैं ये और इन्होंने पिछले साल आबू धाबी ग्रांड प्रिक्स का खिताब जीता था। अच्छा, इस साल की बात करें तो इस साल भी हमारे लगभग 8 से 9 ग्रांड प्रिक्स हो चुके हैं और इनमें से ज़्यादातर ग्रांड प्रिक्स के जो विजेता हैं उनका नाम है चार्ल्स लेक्लर्क, तो ये नाम भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारहुत नाम का जो बौद्ध स्तूप है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो मध्य प्रदेश में एक स्थान है जिसका नाम दीवार है, वहीं पर आपको भारहुत नाम का बौद्ध स्तूप देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि वीर गेसा नाम का जो लोक नृत्य है ये आपके कौन से राज्य से संबंधित है? तो फोक डांस के ऊपर डिटेल वीडियो मैं करवा चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर देख लीजिएगा। तो ये आपके कर्नाटक का एक डांस है। कर्नाटक राज्य की बात करते हैं तो यक्षगान, हुत्तारी, ढोलू कुनिथा, करगा, लंबी, बीरागेस, हुलीवेसा, कामसले, सुग्गी, जोगीथी, ये सारे आपके कर्नाटक राज्य के डांस हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि राउत नाचा हमारे किस राज्य का डांस है? तो एक आपने रऊफ पढ़ा होगा, तो ध्यान रखिएगा जो रऊफ है, रऊफ आपके जम्मू और कश्मीर का है। लेकिन जब हम लोग राउत नाचा की बात करते हैं तो ये हमारे छत्तीसगढ़ राज्य का एक फोक डांस है। इससे पहले यह प्रश्न सी एच एस एल में भी ऑलरेडी पूछा जा चुका है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि छत्तीसगढ़ राज्य में बहुत सारे फोक डांस आपको मिलेंगे, जैसे कि सैला है, गौर मारिया है, पंथी है, राउत नाचा है, पंदावनी है, उसके अलावा सीला लड़की है, चंदैनी है, बेदामती है, कापालिक है, ये सारे हमारे चंडीगढ़ के फोक डांस हैं।
अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा गर्म खून वाले जीव हैं? तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि जितने भी हमारे स्तनधारी होते हैं, जितनी भी आपकी चिड़िया होती हैं, ये सारे गर्म खून वाले होते हैं। गर्म खून का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आपका खून उबाल मारता है। इसका सिंपल सा मतलब होता है कि जैसा टेम्परेचर होता है उसी के अनुसार आपका जो बॉडी है वो अपने आप को व्यवस्थित कर लेता है। तो ऐसे जीवों को हम लोग गर्म खून वाले जीव कहते हैं और इसमें आपके मैमल्स और बर्ड आती हैं। अगर हम लोग ठंडे ब्लड वाले जीवों की बात करते हैं तो इसमें आपके रेप्टाइल हैं, जो भी आपके कीड़े होते हैं, मछलियां होती हैं या फिर उभयचर होते हैं, ये सारे हमारे कोल्ड ब्लड वाले एनिमल हैं। अगला प्रश्न पूछा गया, ये आपके पहले शिफ्ट के प्रश्न हैं, तो दूसरे शिफ्ट के मुझे उतने ही प्रश्न मिले थे। पहले शिफ्ट के कुछ प्रश्न जो बाद में मिले हैं, आइए उनको अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो एक प्रश्न पूछा गया कि न्यायिक समीक्षा का अर्थ क्या है। देखिए, आप सभी को पता होगा कि संसद को हमारे देश में ये अधिकार है कि वो किसी भी विषय पर कानून बना सकती है और संसद के द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं क्या वे हमारे संविधान के संगत हैं या फिर नहीं, इसकी जांच करने का अधिकार आपके सुप्रीम कोर्ट के पास में है। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो आपके संसद के द्वारा बनाए गए कानून की जांच की जाती है उसी को हम लोग कहते हैं जुडिशियल रिव्यू, और इसके बारे में जो प्रावधान है वो आपको आर्टिकल 372 में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध भारतीय पार्श्व गायक और अभिनेता हैं? तो इनका नाम है किशोर कुमार। आपने नाम जरूर सुना होगा, तो किशोर कुमार जी हमारे ऑप्शन में दिया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद यानी कि financial stability and development council के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो भी देश का वित्त मंत्री होता है वही इसका अध्यक्ष होता है। तो इस समय जो हमारे निर्मला ताई हैं वो इसकी अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि सूर्य से आने वाली जो पराबैंगनी किरणें होती हैं इनसे हमारी रक्षा कौन करता है? तो ध्यान रखिएगा, इनसे रक्षा करता है आपका ओजोन लेयर। ओजोन लेयर के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये हमारे समताप मंडल में आपको देखने को मिलेगा। ओजोन मुख्य रूप से ऑक्सीजन के 3 परमाणुओं से मिलकर के बना होता है और ये जो लेयर है इसकी खोज सबसे पहले चार्ल्स फैब्री के द्वारा 1913 में की गई थी और ओजोन को मापने की जो इकाई है उसे हम लोग डॉब्सन के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि केरल में जो हमारा स्नेक बोट रेस है इसको किस नाम से जाना जाता है? तो ये प्रश्न भी CHSL में आया था और ध्यान रखिएगा इस स्नेक बोट रेस को हम लोग वल्लम कली के नाम से जानते हैं। किस नाम से? इसको हम लोग वल्लम कली के नाम से जानते हैं। केरल में आपके बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं।
जैसे कि बिसु नौ वर्ष का त्यौहार है, ओणम हो गया, वल्लम कली है, मकर बिलुक्कू है, थाई पुयम है, त्रिशूर पुरम है, थिरुवथिरा है, अट्टूकल पोंगल है, अडूर गजमेला है। तो ये सारे आपके केरल राज्य में मनाए जाने वाले त्यौहार हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि कलामंडलम कल्याण कुट्टी अम्मा जो हैं ये हमारे किस क्लासिकल डांस से संबंधित हैं? तो केरल में जो आपका मोहिनीअट्टम डांस होता है उसी से ये संबंधित है और मोहिनीअट्टम को रिवाइव करने में, में भी इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था। इसके अलावा जयप्रभा मेनन की बात करें, कलामंडलम की बात करें, डॉक्टर सुनंदा नायर की बात करें, माधवी अम्मा की बात करें, के क्षमावती की बात करें, तो ये सारे भी मोहिनीअट्टम डांस से संबंधित हैं। एक प्रश्न और आया था कि नागर और द्रविड़ शैली की वास्तुकला क्रमशः कहाँ पर पाई जाती है? तो नागर शैली की जो वास्तुकला है ये आपको उत्तर भारत में मिलेगी, बेसर आपको मध्य भारत में मिलेगी और द्रविड़ शैली की जो वास्तुकलाएं हैं वो आपको दक्षिण भारत में देखने को मिलेगी। एक प्रश्न और पूछा गया था कि ग्रामीण गरीबी का कारण नहीं है, तो ध्यान रखिएगा जो लैक ऑफ कैपिटल है यानी कि धन की कमी, वो मुख्य रूप से ग्रामीण गरीबी का कारण नहीं है। देखिए कैपिटल का मतलब यहाँ पर मुख्य रूप से हम लोग उस धन की बात कर रहे हैं जिससे आप लोग किसी व्यापार या व्यवसाय वगैरह को शुरू करते हैं, तो ये आपका मुख्य कारण नहीं है। बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया या फिर जो आपकी खेती के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंटा है या फिर बढ़ती हुई जनसंख्या है गाँव में, तो ये सारे यहाँ पर गरीबी के कारण हैं। तो इस प्रकार से हमने पहली और दूसरी शिफ्ट में जो भी प्रश्न पूछे गए थे उनको डिस्कस कर लिया है। पहली शिफ्ट की मैंने सेपरेट वीडियो भी रखी है, तो वो भी अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। बाकी जो भी छूटे हुए प्रश्न होंगे वो हम लोग रात में तीसरी शिफ्ट वाले वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।